नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि NCB की पूछताछ के दौरान Prabhakar Sail की सच्चाई सामने आ गई है। जिस तरीके से Prabhakar Sail ने कई सारे झूठ जो है गढ़ने की कोशिश की और Prabhakar Sail के वजह से ही Sameer wankhede जो है उनके ऊपर कई सारे आरोप जो है एक तरह से सत्य साबित होते हुए नजर आ रहे थे, जिसको लेकर Sameer wankhede पे सवाल खड़े होने लगे थे। Prabhakar Sail के ही वजह से सारी चीजें हो रही थी। अब उसी Prabhakar Sail का पर्दाफाश हो गया है। आपको बता दें कि NCB के पूछताछ के दौरान Prabhakar Sail का जो झूठ है वो बेनकाब हो चुका है। आपको बता दें कि Prabhakar Sail ने बहुत पहले एक स्टेटमेंट दी थी। उन्होंने स्टेटमेंट में ये बात कही थी कि जिस दिन वहां पर जो क्रूज है, क्रूज शिप में जब रेड होने वाली थी तो उस दौरान गोस्वामी और Sameer wankhede के बीच में फ़ोन कॉल पे बातचीत हुई थी और ये इस बात के, इस पूरे मामले के वो आई विटनेस थे और उन्होंने यह खुद से देखा था। जैसे ही उनकी तरफ से ये स्टेटमेंट आया, जैसे ही उन्होंने ये बयान दिया, वैसे ही सब कुछ जो है एक अलग टर्न लेता हुआ नजर आया और Sameer wankhede के ऊपर सच में सवाल खड़े होने लगे कि क्या आखिर Sameer wankhede और गोस्वामी मिले हुए हैं। अब ऐसे में इस स्टेटमेंट के बाद ही एक नई जो है बाद में एक टीम जो है, जो है S I T team का गठन किया गया। NCB इस पूरे मामले की जांच में जुट गई। जैसे ही नई टीम आई, नए अफसर्स आए, तो उन्होंने Prabhakar Sail को ही सबसे पहला समन जारी किया था कि आखिर Prabhakar Sail के वजह से ही इस पूरे मामले में एक नया टर्न आया था, एक नया एंगल जुड़ता हुआ नजर आया था। तो सबसे पहले Prabhakar Sail से ही पूछताछ की जाएगी और ये जानने की कोशिश की जाएगी कि आखिर Prabhakar Sail की गढ़ी हुई कहानी सच है या झूठ। और ऐसे में NCB ने उन्हें बेनकाब कर दिया और ये समझ आ गया कि Prabhakar Sail ने ये पूरी कहानी जो है झूठ बताई है। उन्होंने जो भी आरोप Sameer wankhede पर लगाए थे बिल्कुल झूठ लगाए हैं। दो अक्टूबर के दिन गोस्वामी और Sameer wankhede के बीच में कोई भी बातचीत नहीं हुई थी। यानी जिस दिन उस क्रूज शिप पर रेड हुई थी, आर्यन खान को पकड़ा गया था, इससे पहले Sameer wankhede को नहीं अंदाजा था कि वहां पर शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान मौजूद रहेंगे और ये इसको लेकर ना ही गोस्वामी से उनकी कोई बातचीत हुई है। साथ ही साथ आपको बता दें कि इसको लेकर जो एंटी ड्रग एजेंसी है उनका ये भी कहना है, अगर दो अक्टूबर को Sameer wankhede और गोस्वामी के बीच में बात हुई होती तो इस बात का पूरा डिटेल उनके कॉल रिकॉर्ड में मिल जाता, जो कि वहां पे नहीं है। आपको बता दें कि NCB की जो नई जो टीम उन्होंने अपने द्वारा गठित की है S I T team, उसने भी इस पूरे कॉल रिकॉर्ड की जांच की, लेकिन जांच पड़ताल में उन्हें कोई भी कांटेक्ट जो है Sameer wankhede और गोस्वामी के बीच में नहीं मिला। यानी यहाँ पर Sameer wankhede की जीत हो गई और Sameer wankhede को यहाँ से क्लीन चिट मिल चुका है कि Sameer wankhede ने जानबूझकर कुछ भी नहीं किया, Sameer wankhede ने जानबूझकर आर्यन खान को नहीं फंसाया। Sameer wankhede को इस बात का कोई भी अंदाजा नहीं था कि उस पार्टी में वहां पर शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान मौजूद रहेंगे। साथ ही साथ आपको बता दें कि Prabhakar Sail ने एक और बात कही थी। उन्होंने कहा था कि गोस्वामी ने उन्हें ये इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं कि जब वो पूजा ददलानी से बात करेंगे तो उस दौरान जो है Prabhakar Sail उन्हें फ़ोन करे। Prabhakar Sail का नंबर उन्होंने Sameer wankhede के नाम से सेव करके रखा है। यानी आप देख सकते हैं कि जहां पर Prabhakar Sail Sameer wankhede को फंसाने की कोशिश कर रहे थे, वहीं यहाँ पे सारे मुद्दे को देखते हुए ये समझ आ गया है कि Prabhakar Sail इस पूरे मामले में इन्वॉल्व्ड है और कहीं ना कहीं वो किसी को बचाने की कोशिश कर रहे हैं या फिर किसी के कहने पर इस पूरी कहानी को गढ़ने का जो है साजिश वो रचते हुए नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ आपको बता दें कि Prabhakar Sail का एक और बयान सामने आया था जिसमें उन्होंने ये कहा था कि आर्यन खान को स्पेशल ट्रीटमेंट दी गई है। उन्होंने ये कहा था कि आर्यन खान को चेयर देकर बिठाया गया है तो वहीं बाकी जितने भी एक्यूज थे उन्हें ज़मीन पर बिठाया गया है। लेकिन वहीं पर जब Prabhakar Sail का जो मोबाइल है उसमें वो वीडियो देखा गया तो वहाँ पर देखा गया कि सिर्फ आर्यन खान नहीं, जितने भी अपराधी, जितने भी लोग उस ड्रग मामले से जुड़े हुए थे जो कि पकड़े गए थे क्रूज में, तो उन सभी को चेयर पर बिठाया गया था और उसी तरीके से पूछताछ की गई थी। यानी Prabhakar Sail द्वारा लगाए गए हर आरोप झूठे साबित हुए। Prabhakar Sail जो है वो झूठा साबित हो गया और यहाँ पर क्लियर तरीके से Sameer wankhede की जीत होती हुई नजर आ रही है। जहाँ पर Sameer wankhede के ऊपर सवाल खड़े होने लगे थे, जहां पर Sameer wankhede ने इस बयानबाजी के बाद लिखा था कि आर्यन खान के जो एक केस है उससे मैं नीचे उतर रहा हूं, यानी मैं इस केस को नहीं अब देखना चाहता हूं। और बात रही मेरे ऊपर आरोप लगाने की, तो मेरे ऊपर अगर सी बी आई जांच भी बिठानी चाहे तो बिठा ले। तो ये पूरी बयान की वजह से जो है एक सब पूरे मामले में जो मुंबई ड्रग मामला है इसमें एक नया एंगल जुड़ता हुआ नजर आया था, जो कहीं ना कहीं ये बयां करते हुए नजर आ रहा था कि Sameer wankhede इस पूरे मामले में इन्वॉल्व है और वसूली में भी उनका हाथ है। लेकिन यही कारण है कि बाद में जाकर जब एक नई टीम का गठन किया गया जो इस पूरे मामले की जांच करेंगे, जब Sanjay Singh, Gyaneshwar Singh जो है यहाँ पर आए और इस पूरे मामले की तहकीकात करनी उन्होंने शुरू की, तो सबसे पहला समन जो है Prabhakar Sail को जारी किया गया, क्योंकि यही वो व्यक्ति है जिसने Sameer wankhede के ऊपर गंभीर आरोप लगाए गए गए थे और उन्हीं आरोपों को इसने सत्य बताया, कहा कि मैं वहां पे आई विटनेस था जब गोस्वामी और Sameer wankhede के बीच में फ़ोन पर बात हुई थी। तो ऐसे में अब NCB के पूछताछ के दौरान इनके झूठ को बेनकाब कर दिया गया है और अब Prabhakar Sail से आगे के लिए पूछताछ जारी है कि आखिर Prabhakar Sail किसे बचाने की कोशिश कर रहे हैं या फिर Prabhakar Sail किसके कहने पर ये सब करते हुए नजर आ रहे हैं।
तो आपको बता दें कि Sameer wankhede पे ये जो सिलसिला है वो Nawab Malik की बयानबाजी से शुरू हुआ था। Nawab Malik कई सारे बयान देते हुए Sameer wankhede की इमेज, रेपुटेशन को आहत करते हुए नजर आए थे। कई सारी चीज़ें वो बोलते हुए नजर आए थे जिससे Sameer wankhede को काफ़ी ज़्यादा नुकसान होने वाला था, उनके पर्सनल फ्रंट पे, ऑफिशियल फ्रंट पे, और इनकी मतलब हर तरीके से जो है उन्होंने Sameer wankhede को घेरा हुआ था। और इसी बीच में उन्होंने Sameer wankhede के ऊपर वसूली का आरोप भी लगा दिया और उन्होंने कहा था कि शाहरुख खान की जो मैनेजर है पूजा ददलानी, उन्होंने आर्यन खान को छुड़ाने के लिए पचास लाख रुपए दिए हैं और इस बात की जो पूरी वसूली का ये जो काम है ये Sameer wankhede कर रहे हैं और ये Sameer wankhede का ही मास्टरमाइंड था जिसके तहत उन्होंने पूरे पैसे को वसूली करने के लिए ये प्लॉट रचा था, ये पूरी कहानी रची थी जो कि स्क्रिप्टेड उन्होंने बताई थी। और इसके बाद इस पूरी कहानी को ट्विस्ट दिया था Prabhakar Sail ने ये कहते हुए कि गोस्वामी वो वही व्यक्ति है जिसने आर्यन खान की गिरफ्तारी के बाद उसके साथ तस्वीर खींची थी और किरण गोस्वामी की तस्वीर Facebook और सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वायरल हुई थी और सभी लोग जो है NCB पर सवाल उठाते हुए नजर आ रहे थे। सभी लोग Sameer wankhede पर भी सवाल उठाते नजर आ रहे थे कि आखिर NCB का एक व्यक्ति, Sameer wankhede का एक आदमी इस तरीके से आर्यन खान को स्पेशल ट्रीटमेंट कैसे दे रहा है, किस तरीके से आर्यन खान के साथ फोटो खींच के उस तस्वीर को वो वायरल करते हुए नजर आ रहे हैं। अब ऐसे में Prabhakar Sail के बयान के वजह से Sameer wankhede के ऊपर लगाए हुए आरोप कहीं ना कहीं सत्य प्रमाणित होते हुए नजर आ रहे थे, क्योंकि उसने खुद कहा था कि मैं एक आई विटनेस हूँ, जिस वक्त कॉल आया था मैंने देखा था कि Sameer wankhede का ही नंबर था, Sameer wankhede ने ही कॉल किया था और रेड करने से पहले उन्होंने बातचीत की थी। यानी उनका ये कहना था कि Sameer wankhede ने इसे पूरे तरीके से स्क्रिप्ट किया है, पूरे तरीके से ये पूरा जो मामला है वो स्क्रिप्टेड है। तो ऐसे में बता दें कि NCB की पूछताछ के दौरान जो है इसका पर्दाफाश हो चुका है, Prabhakar Sail गलत प्रमाणित हो चुके हैं और यहाँ पर Sameer wankhede की सीधी सीधी जीत होती हुई नजर आ रही है। यानी यहाँ पर Sameer wankhede को क्लीन चिट मिल चुकी है कि Sameer wankhede को इस बात की कोई जानकारी नहीं थी कि क्रूज में कौन था, इस बात की कोई जानकारी नहीं थी कि वहाँ पर शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान है। यानी जो उनके ऊपर एलिगेशन लगाए गए थे कि ये पूरा प्लॉट रचा गया है, सब जो है वसूली करने के चक्कर में सारी चीज़ें की गई है, वसूली के पैसे निकालने के वजह से उन्होंने जो है ये पूरी कहानी रची है, ये भी यहाँ पर गलत साबित होता हुआ नजर आया। और इससे ये बात समझ आ गई कि Sameer wankhede जो है वो सच्चे और ईमानदार अफसर है, जो कि सिर्फ अपना वहाँ पर काम करने गए थे और उन्हें ये पता ही नहीं था कि यहाँ पर एक इतनी बड़ी मछली उनके हाथ लग जाएगी। यानी शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान की बात हो रही है यहाँ पर। तो इस तरीके से अब ये पूरा मामला जो है गहराता हुआ गया, कई सारी बयानबाजी हुई, Prabhakar Sail एक मुख्य आई विटनेस के तौर पर नजर आए। अब इसमें अब नई टीम जो है उसका गठन हो चुका है, वो भी अलग से इस पूरे Mumbai का जो ये ड्रग मामला है उसकी जांच करती हुई नजर आ रही है। नए नए ऑफिसर्स की तैनाती हुई है जो इस पूरे मामले की गंभीरता से जांच करते हुए नजर आ रहे हैं। यानी आप यूं कह सकते हैं कि आने वाले वक्त में इस पूरे मामले से, इस पूरी खिचड़ी जो इस वक्त पकी हुई है, Sameer wankhede, Nawab Malik, Aryan Khan और पता नहीं कितने लोगों के नाम इसमें जो निकल कर आ रहे हैं। जिस तरीके से सबको इसमें इन्वॉल्व किया जा रहा है, सबको ड्रग के अंदर जो है ड्रग माफिया के साथ कनेक्शन बताए जा रहे हैं। यानी आप यूँ कह सकते हैं कि आने वाले वक्त में ये पूरी तरीके से साफ हो जाएगा कि आखिर इस पूरे मुद्दे के पीछे, इस पूरी कहानी के पीछे इस जो गोस्वामी है, जिस तरीके से अब जो Prabhakar Sail किसी को बचाने की कोशिश कर रहा है, आखिर इस पूरी कहानी के पीछे का जो विलन है वो कौन है, आखिर किस तरीके से इस कहानी को रचा गया था और आखिरकार Prabhakar Sail को कौन व्यक्ति है जो ये डिक्टेट कर रहा है, सिखा पढ़ा रहा है कि आखिर उसे क्या बोलना है और Prabhakar Sail की क्या दुश्मनी है Sameer wankhede से कि वो Sameer wankhede के खिलाफ इस तरीके के स्टेटमेंट जो है देते हुए नजर आए, जबकि उनको पता था कि उनके स्टेटमेंट से Sameer wankhede की इमेज को, उनके काम को भारी नुकसान हो सकता है। तो यहाँ पर ये साफ साफ देखा जा सकता है कि Prabhakar Sail के पीछे कोई ना कोई ऐसा बड़ा व्यक्ति ज़रूर है जो कि Prabhakar Sail को ये सब कुछ करने के लिए कहता हुआ नज़र आ रहा है कि आखिर तुम ये सारी चीज़ें करो और Sameer wankhede को फंसाओ। लेकिन पूछताछ के दौरान अब ये सच्चाई सामने आ चुकी है और आगे भी पूछताछ की जा रही है। यानी ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि आने वाले वक्त में Prabhakar Sail को ये स्टेटमेंट देने के लिए कौन से व्यक्ति ने कहा था, Prabhakar Sail के इस गलत स्टेटमेंट के पीछे किसका हाथ है, ये भी वक्त के साथ साफ हो जाएगा। इसी के साथ इस पूरे मुद्दे को लेकर आपकी भी जो राय है हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं।